नमस्कार दोस्तों जैसा कि आपका कमेंट आ रहा था कि हम दिल दे चुके सनम टाइटल सॉंग जो की है उसका पैच बनाई यह तो मैंने प्रयास किया पैच को तयार किया है और दोस्तों मैं गहना चाहूंगा कि मैंने इस पैच को कवर भी किया था एक मुजिक के साथ लेकिन उस पर जब मैंने अपलोड किया सैंपल तो उसमें जो है कॉफी राइट आ गया तो इसलिए मैंने उसको मतलब अपलोड नहीं किया कावर नहीं किया ऐसे ही सुनते है इसको पहले उसके बाद में इसकी प्लाइंग और इनिटिंग देखेंगे तो आये दोस्तों अब हम इस पैच की जो है इस वेहरेशन की प्लाइंग देखेंगे पहले वैहरेशन की की पहला वेरेशन कैसे बेट होगा बस यह जोस्तों है थोड़ा ध्यान से देखेंगा समझेगा तब हैं सभी को अच्छे से समय आएगा अंठा समझ में नहीं आएगा वीडियो स्क्रिप मत करेगा तभी समय आएगा तो आए पहला वेरेशन पहले बजा करके देख लेते हैं तो आए अब हम अलग अलग हांतों के अलग प्लेइंग देख लेते हैं ताकि प्लेइंग करने में असानी रहों थोड़ा ध्यान से देखेंगा तभी सोन में आएगा यह नहीं बज़ेगा देखें दूस्तों तो दूस्तों आपने देखा कि यहां पर वन आता है और यहां पर टू फिर थ्री फिर फोर फिर फाइव तो ऐसे बज़ेगा तो अब हम दूसरे हाथ के प्लेंग देख लेते हैं कि दूसरा हाथ हमारा कैसे चलेगा थोड़ा ध्यान से देखेंगा तभी समझ में आएगा अन्ता समझ में नहीं आएगा तो आए हम देखते हैं तो आज यह अब हम पड़ा डिले आफ कर लेते हैं ताकि साउंड किलियर आ सके और उस लोली स्पेड में दोनों हाथ को बजा करके देखते हैं ताकि समझ में आए कि दोनों हाथ कैसे चलेंगे तो आए हम देखते हैं स्पेड में दोनों हाथ को चलाएकर थोड़ा ध्यान से देखिए अब हम दूसरे वेरेशन की प्लेंग देख लेते हैं यह आपका पहला वेरेशन था ज्यदा तर यहीं बजा है तबला जो है वीट मैंने नहीं लगाई है क्योंकि तबला बेट लगाएंगे तो बाकी चीज खाली जली जाएगे तो इसलिए तबला बीट इसमें नहीं रख अब हम इस वेरेशन की प्लेंग दोनों हाथों को साथ में चला करके मतलब सुलो स्पीड में देख लें बहुत ही सुलो स्पीड में ताकि समझ में आग सके हम सभी को कि यह वेरेशन कैसे बजाने में असानी हो एक वेरेशन और बजा है जो कि आप डफली में बजा सकते हैं वह मतलब पहले म्यूजिक में साय तो बजा है आपकी जो यह डफ लगी हुए है इसमें और इसको बीट करके उसमें गाने को सुनकर आप बजाएंगे तो असानी से इसमें काम चल जाएगा तो में दोस्तों प्लाइंग हम सभी को असान